हेलो दोस्तों, My Own Tech Guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने I B P S R R B P O का फॉर्म डाला था तो कल यानी 22 जुलाई को उसका Admit card out हो चुका है और आप उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। बहुत सारे लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो चलिए आज मैं आपको बताता हूं कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड होगा तभी आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना ईमेल खोलना है जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करवाते समय दिया होगा। उसमें आपको जो आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा उस समय आपको एक ईमेल आया था जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका पासवर्ड मिला था, वो डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों, उसमें आपको एक और ऑप्शन मिलता है रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ का, तो उससे इस टाइम डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से ही डाउनलोड करिए, वहाँ से आपका हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको मैंने यहाँ पे स्टार मार्क करके रखा था, आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, आपको जल्दी मिल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आरआरबी का यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड देखने को मिल जाएगा और ये डाल के आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको सर्च करना है IBPS। तो यहाँ पे जैसे ही आप सर्च करेंगे आपका ये वेबसाइट कॉल ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको ऊपर ये एक पट्टी दिखेगी जिसमें आपको ऑनलाइन ये एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी। ऊपर आपको फर्स्ट लिंक में क्लिक करना है, यहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे आपको गाइडलाइन एग्जाम सेंटर के लिए देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में है और यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट भी देखने को मिल जाएगा और डिक्लेरेशन फॉर्म भी यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश चूज करना है। तो यहाँ पे मैं हिंदी कर लेता हूँ। आपका एडमिट कार्ड हिंदी में आएगा या फिर इंग्लिश, ये आपके लिए है। तो यहाँ पे आप लैंग्वेज को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। इसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना है। चलिए यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ। पासवर्ड पेस्ट नहीं हो रहा है। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है।
इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पर आप क्लिक करेंगे आपका एडमिट कार्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप यहाँ प्रिंट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे डेट टाइम देखने को मिलेगा, यूजर का आईडी, रोल नंबर और आपका परीक्षा कहाँ है ये देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसे प्रिंट करने के लिए आप अपने मोबाइल से भी प्रिंट कर सकते हैं, आपका पीडी या फॉर्म में आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक टू प्रिंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पे प्रिपेयर होगा, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपको वेट कर लेना है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादा टाइम लग रहा है, इसलिए यहाँ से मैं कट कर रहा हूँ। मैंने पहले भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा एडमिट कार्ड है जो कि प्रिंटेबल फॉर्म में आ चुका है, तो इसे मैं प्रिंट करा सकता हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालना है, उससे आपका जल्दी डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको डाउनलोड करना है। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से हेल्प हुई होगी। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।